नमस्कार दोस्तों, आज देश विदेश हर जगह रक्षाबंधन का पवित्र त्यौहार बड़े धूमधाम से मनाया जा रहा है। बहनें प्रसन्नतापूर्वक अपने भाइयों को रक्षा सूत्र बाँध रही हैं और उनके भविष्य की मंगल कामना कर रही हैं। यूँ तो सदियों से ये त्यौहार भारतवर्ष में हर भारतवासी मनाता आ रहा है, लेकिन इसको लेकर के कुछ पौराणिक और ऐतिहासिक कहानियाँ भी हैं। ये रक्षा सूत्र कई बार ब्राह्मणों को, पुरोहितों को बांधा जाता है और ऐसा माना जाता है कि ये रक्षा सूत्र रक्षा करने का कवच का आ, काम करता है। जब भी रक्षा बांधी जाती है, रक्षा सूत्र बांधा जाता है, तो एक मंत्र बहुधा हम सुनते हैं जिसको कि बोल करके ये राखी रक्षा सूत्र बांधा जाता है, और वो है येन बद्धो बलिराजा दानवेंद्रो महाबला तेन त्वाम बंधनामी मा चल मा चल। इस मंत्र को कई बार हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन इस मंत्र का क्या मतलब है और क्या अर्थ है, आइए इसके ऊपर एक दृष्टि डालते हुए आगे चलते हैं। कहते हैं कि <clears throat> आपको, मैं आपको वो रक्षा सूत्र बांधता हूँ जिससे दानवों के राजा बलि बाँध गए थे। हे रक्षा, तुम यहाँ से ना हटो ना हटो। इसी प्रकार रक्षा सूत्र बाँध करके और रक्षा की कामना की जाती है। इसका एक वर्णन तब है जब महाभारत काल में आता है, जब आ, सुदर्शन चक्र से कृष्ण भगवान की उंगली कट जाती है और द्रौपदी अपनी साड़ी को तुरंत चीर करके कृष्ण को वहाँ पट्टी बांधती हैं। तो वो भी एक है जिसको कृष्ण जो है वो चीरहरण के समय द्रौपदी की साड़ी बढ़ाकर वो करते हैं। इसी तरह से सिकंदर का भी विवरण आता है कि सिकंदर की पत्नी ने पुरु राजा को राखी बांधी थी। इसके अलावा जो है रानी कर्णावती वाला किस्सा, वो रक्षा बंधन का त्यौहार हम सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं। बहनें अपने भाइयों को तिलक लगाती हैं और रक्षा सूत्र बांधती हैं, मीठा खिलाती हैं और बदले में भाई कुछ गिफ्ट, कुछ उपहार बहनों को देते हैं और उनकी रक्षा करने का वचन देते हैं। कहते हैं कि सबसे पहले पौराणिक कथा के हिसाब से का अगर हम बात करें तो इंद्र जो है वो गुरु बृहस्पति के पास जाते हैं और इंद्र की व्यथा को जान करके इंद्राणी कहती है कि कल जो है वो पूर्णिमा है और मैं विधान पूर्वक रक्षा सूत्र तैयार करूंगी जिसे आप ब्राह्मणों से बंधवा लीजिएगा। इंद्र वो रक्षा सूत्र बंधवाते हैं और तभी से ये चलन, ये परंपरा भारतवर्ष में चली आ रही है कि रक्षा के लिए ये सूत्र बहुत काम करता है।
बहनें कलाई पे राखियाँ बांधती हैं। आजकल तो एक से एक डिज़ाइनर राखियाँ तरह तरह की राखियाँ आ गई हैं। लेकिन ऐसा कहते हैं कि रक्षा सूत्र बनाने का कुछ और ही विधि विधान था जिसको, जिसके हिसाब से वो ये रक्षा सूत्र बनाए जाते थे, जिसमें कि बहुधा हमारे आयुर्वेदिक और तिल इत्यादि चीज़ों को इस्तेमाल करके और कलावा जिसे कहते हैं, उसके हिसाब से ही रक्षा सूत्र तैयार करके और भाइयों को या पुरोहितों को बांधा जाता था और रक्षा का मंगलकारी कार्य किया जाता था। श्रावण शुक्ल पूर्णिमा के दिन ये त्यौहार मनाया जाता है और सावन का इसी दिन से सावन का समापन हो जाता है, अगला मास आ जाता है और रक्षाबंधन का अर्थ है रक्षा प्लस बंधन, अर्थात किसी को अपनी रक्षा के लिए बाँध लेना। इसीलिए राखी बांधते समय बहन कहती है, भैया मैं तुम्हारी शरण में हूँ, मेरी सब प्रकार से रक्षा करना। आज के दिन बहन अपने भाई के हाथ में राखी बांधती है, उन्हें मिठाई खिलाती है, फलस्वरूप भाई भी अपनी बहनों को रुपए या उपहार आदि देते हैं। रक्षाबंधन स्नेह का वो अमूल बंधन है जिसका बदला धन तो क्या सर्वस्व देकर भी, जिसका बदला सर्वस्व देकर के भी कभी चुकाया नहीं जा सकता है। भारतीय परंपरा में विश्वास का बंधन ही मूल बंधन है और रक्षाबंधन शायद इसी विश्वास का बंधन है। ये पर्व मात्र रक्षा सूत्र के रूप में राखी बांधकर रक्षा का वचन ही नहीं देता, वरना प्रेम, समर्पण, निष्ठा एवं संकल्प के जरिए हृदयों को बांधने का भी अनमोल कार्य करता है। रक्षाबंधन का त्यौहार केवल भाई बहनों तक सीमित नहीं है, अपितु आपत्ति आने पर अपनी रक्षा के लिए अथवा किसी की आयु और आरोग्य वृद्धि के लिए किसी को भी रक्षा सूत्र बांधा, बांधना या भेजा जाता है। भगवान कृष्ण ने गीता में इसका वर्णन करते हुए कहा है कि सूत्र जो है वो अविच्छिन्नता का प्रतीक है, क्योंकि सूत्र धागा जो है बिखरे हुए मोतियों को अपने में पिरोकर एक माला के रूप में एकाकार कर देता है। माला के सूत्र की तरह रक्षा सूत्र राखी भी लोगों को जोड़ती है। गीता में लिखा गया है कि जब संसार में नैतिक मूल्यों की कमी आने लगती है, तब प्रजापति ब्रह्मा द्वारा धरती पर ऐसे पवित्र धागे भेजे जाते हैं। भगवान शिव उन्हें नकारात्मक विचारों से दूर रखते हुए दुख और पीड़ा से निजात दिलाने का काम करते हैं। यहाँ पर बहनों ने भाई को राखी बांधी और भाई ने कुछ पैसे और गिफ्ट, एक स्कूल बैग हम देख रहे हैं, देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बहनें इसको लेने से इनकार कर रही हैं। और भाई बार बार मना रहे हैं कि ले लो, हर साल तो तुम ले लेती थी, अब क्या बात है, लेकिन बहनें बार बार मना कर रही हैं। और इन छोटी बहनों ने एक ऐसा संदेश देने का काम किया है। ये बहनें कह रही हैं कि जब तक महिलाओं की सुरक्षा, महिलाओं का सम्मान इस समाज में नहीं बढ़ेगा, तब तक ऐसे रक्षाबंधन मनाने का क्या फ़ायदा है। छोटी छोटी बहनें सोशल मीडिया पर, टेलीविज़न पर इन चीज़ों को देख करके ये जान चुकी हैं कि केवल एक दिन के रक्षाबंधन मनाने से महिलाओं की, लड़कियों की सुरक्षा नहीं हो सकती है। इसलिए ऐसी ही कुछ बातें ये अपने छोटे भाइयों से कह रही हैं, उनसे मांग रही हैं कि भैया मेरे राखी के बंधन को अगर निभाना है तो आपको महिलाओं का सम्मान करना ही होगा। अंत में भाई मान जाते हैं और छोटी बहनें जो है पैर छू करके भाई अपनी बहनों को मना लेते हैं और जो भी गिफ्ट और पैसे ये लेकर के आए थे अपनी बहनों के लिए वो अपनी बहनों को देते हैं। और इस तरीके से इन छोटे भाई बहनों का ये रक्षाबंधन का त्यौहार अपने आप में एक अनूठा अलग ही त्यौहार बन जाता है, क्योंकि ये नन्हे मुन्ने जितना बड़ा संदेश दे रहे हैं।